छिपकली बेल को अगर आप अपने घर के दीवार के पास लगा देते हो तो इस बेल का तना छिपकली की पंजों की तरह दीवार पर चिपकने लगता है और धीरे धीरे ये पूरी दीवार को कवर कर लेता है। अगर आप दूर खड़े होकर देखोगे तो आपको दीवार नज़र ही नहीं आएगी। पूरी की पूरी दीवार इन पत्तों से भरी हुई दिखाई देगी। अब लोग इसको घर के डेकोरेशन के लिए लगाते हैं। बड़े बड़े स्कूल, कॉलेज, मॉल अपनी बनाई बिल्डिंग को खूबसूरत बनाने के लिए पूरी की पूरी दीवार इन पत्तों से भर देते हैं। तकरीबन तकरीबन दो साल पहले मैं एक सुनसान से राह पर गुजर रहा था तो वहाँ पर एक ही एक घर था, वो एक किसान का घर था। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई उस घर के सामने से निकले और दो मिनट के लिए उसको खड़े होकर न देखे। बड़ा खूबसूरत दृश्य था वो। उस घर की चारे दीवारें हरे हरे पत्तों से, ये छिपकली बेल से घेरी हुई थी। तो उन्होंने इसका एक बड़ा अनोखा फ़ायदा बताया। खूबसूरत तो दिखता है ये, और साथ ही ये हरियाली फैलाता है, हवा को शुद्ध करता है ये। गर्मियों में इनका टेम्परेचर भी ठंडा रहता है घर के अंदर। पत्ते में तो सत्तर प्रतिशत पानी ही होता है, अगर पत्ते को मसलोगे तो आपके हाथों में पानी चिपकेगा ही। तो यह कह सकते हैं कि दीवार के साथ एक पानी की दीवार भी बना दी गई, जहाँ से वो सूरज की गर्मी को घर के अंदर नहीं आने देता। बाहर ही बाहर पानी गर्म होता है और रात को ठंडा हो जाता है। घर के अंदर कोई प्रभाव नहीं पड़ता इस सूरज की गर्मी का। तो अभी बात करते हैं इसको लगाया किस तरह जाता है। तो इससे पहले हम ये बात कर लेते हैं कि इसको कितना टेम्परेचर चाहिए होगा। छिपकली बेल एक डिग्री सेल्सियस से कम नहीं रहती। तकरीबन तकरीबन पानी ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर जमना शुरू हो जाता है। तो कह सकते हैं कि जहाँ पर आ, पानी जमना शुरू हो जाता है तो वहाँ पर ये पौधा नहीं लग सकता। इंडिया में तो तकरीबन सभी आ, सिटी, सभी स्टेट में इसको लगाया जा सकता है। जहाँ पर हाथ में पड़ा पानी जम रहा है वहाँ पर इसको नहीं लगाया जा सकता। इसको इसकी टहनी से लगाया जाता है। अगर आप इसकी डायरेक्टली कटिंग कर कर अपने ये ज़मीन पर लगाते हो तो चांसेस कम होते हैं कि ये उगे। तो इसलिए अगर कटिंग ऐसी मिले जिस पे जड़ें भी हों तो वो आसानी से उग जाती है। तो फिर ऐसा होगा, अगर आपको ये कहीं ज़मीन पर लगा हुआ मिलता है तो उसकी एक टहनी को आप साथ ही ज़मीन पर गाड़ दीजिए, उसका कुछ भाग गाड़ दीजिए। जहाँ ये मिट्टी के संपर्क में आएगी वहाँ वहाँ ये जड़ें बनाना शुरू कर देगी। तो उस जड़ों वाली टहनी को आप कहीं भी लगा सकते हो, जहाँ पर भी आप लगाना चाहते हो। आपने इसको दीवार के बिल्कुल बिल्कुल पास में लगाया तो ये है आठ से तेरह फीट तक हाइट पे जाएगी। बड़ी आसानी से उग जाती है ये, जैसे एक जंगली घास उगती है ना, इसकी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, ना इसको ज़्यादा खाद देनी पड़ती है, अपने आप ये जंगली घास की तरह बढ़ती जाएगी। पूरा का पूरा साल चलती है ये, जब मर्जी आप इसको लगा सकते हो। उसके बाद तो आपको इसको बस डायरेक्शन ही देनी पड़ेगी, किस किस और आप इसको ले जाना चाहते हो वहाँ वहाँ पर आपको इसको चिपकी हुई टहनियों को मोड़ना ही होगा। हर एक पत्ते के पास ये नई टहनी बनाना शुरू कर देती है, ये पूरे का पूरा जाल बन जाता है इसी से। अगर दस फीट लंबी दीवार है आपकी तो इसको तीन तीन फुट दूरी पर है आप लगा दोगे तो जल्दी ये पूरी दीवार कवर कर लेगी। ये तो रहा कि हम एक खड़ी दीवार पे कैसे हरियाली पैदा करें। अगर आप छत बनाना चाहते हो पत्तों की किसी बेल से, जिससे कड़ी से कड़ी गर्मी में भी आपका घर ठंडे का ठंडा रहेगा, तो हमारे YouTube channel grow terrace को आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा, अगली वीडियो उसी पर होगी। फिर इससे जुड़े और कुछ डाउट हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो, मैं ज़रूर इसका हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।